Hello students, welcome to Mandeep Education Academy's YouTube channel. तो बच्चों अब हम पढ़ने जा रहे हैं न्यूटन के पहले लॉ के बारे में, Newton's first law of motion. Last lecture में हमने inertia के बारे में पढ़ा और inertia का बहुत सारा कंसेप्ट, सारा का सारा कंसेप्ट न्यूटन फर्स्ट लॉ को समझने में काम आएगा। बच्चों को लगता है भाई न्यूटन फर्स्ट लॉ तो बहुत ईजी सा है, उनको पता है, लेकिन बहुत जगह पर यूज़ करने में वो हिचकिचाते हैं। हिचकिचाते नहीं है मतलब प्रॉब्लम आती है उनको यूज़ करने में, गलत तरीके से यूज़ करते हैं। तो हम इसको सही तरीके से समझेंगे और देखेंगे कि इसको किस तरीके से हम लोग यूज़ करें। तो न्यूटन के फर्स्ट लॉ की पहले स्टेटमेंट लिख दें और फिर उस स्टेटमेंट जो कि काफ़ी ज़्यादा मिलती जुलती है inertia से, आप कहेंगे ये तो भाई हम पढ़ चुके हैं, तो inertia से क्या इसका रिलेशन है वो हमको पता चलेगा। पहले स्टेटमेंट लिख लेते हैं फिर हम उसको समझेंगे। So Newton's first law of motion, Newton first law of motion, a body at rest. Law क्या है बच्चों? A body at rest remains at rest or a body in uniform motion in a straight line continues to do so until it is acted upon by an external unbalanced force. अब इस बात को जरा अच्छे से समझ लें कि एक बॉडी जो है रेस्ट पे, वो हमेशा रेस्ट पे ही रहेगी अपने inertia की वजह से, और एक बॉडी जो यूनिफॉर्म मोशन में चल रही है वो यूनिफॉर्म मोशन में ही चलती रहेगी, सेम डायरेक्शन में चलती रहेगी जब तक उस पर एक एक्सटर्नल अनबैलेंस्ड फोर्स ना लगा दी जाए। This is Newton's first law of motion. समझते हैं चलो इसको। जैसे एक बॉडी है यहां पे और ये बॉडी है रेस्ट पे, चल नहीं रही है। अब न्यूटन का पहला लॉ क्या कह रहा है कि इस बॉडी पे जब तक फोर्स नहीं लगेगी ये बॉडी चलना शुरू करेगी ही नहीं। A body at rest remains at rest. इस बॉडी पे जब तक कोई एक्सटर्नल अनबैलेंस्ड फोर्स नहीं लगेगी ये बॉडी चलना शुरू करेगी ही नहीं। अनबैलेंस्ड फोर्स का यहां पे क्या मतलब है? देखो ये बॉडी जो है इस पे ऐसा नहीं है कि अभी ये रेस्ट पे है तो इस पे फोर्सेस नहीं लग रही, फोर्सेस तो इस पे अभी भी लग रही हैं। क्या क्या फोर्सेस हैं? कोई भी बॉडी जो किसी सरफेस पे होती है या कहीं पर भी होती है, जितनी भी बॉडीज आपको दिखाई दे रही है सरफेस पे, हवा में, जितनी भी, उन सारी बॉडीज का वेट डाउनवर्ड डायरेक्शन में अर्थ के सेंटर की तरफ लग रहा है। वेट भी एक फोर्स होती है। तो अगर ये बॉडी सरफेस पे पड़ी है तो इस पे वेट तो डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग रहा होगा। बच्चों को कभी-कभी स्टार्टिंग में इस बात की कंफ्यूजन रहती है कि हमें तो यार पता ही नहीं है वेट एमजी, हम तो भूल गए फॉर्मूला। कोई बात नहीं, अभी आएगा एक एक फोर्स आपको डिटेल में एक वीडियो लेक्चर में बताई जाएगी, अभी जितना बता रहा हूं उतना समझ लो। इसका वेट लगता है नीचे mg डाउनवर्ड, है ना। और किसी भी बॉडी पे अगर वो बॉडी किसी सरफेस पे रखी हो, सरफेस के साथ कांटेक्ट में हो, तो वो सरफेस उसको ऊपर की तरफ एक फोर्स लगाता है which is called normal reaction. ये फोर्स होती है उसके वेट को बैलेंस करने के लिए। आप सोचो कि अगर इस पे सिर्फ एक ही फोर्स लग रही होती डाउनवर्ड डायरेक्शन में mg, तो ये तो सरफेस तोड़ के नीचे चली जाती, ये तो सरफेस को तोड़ के नीचे चली जाती, तो ये नीचे जा क्यों नहीं रही? इसका मतलब है जरूर mg को कोई बैलेंस कर रहा है। तो इस पे ऊपर की तरफ एक फोर्स लगती है which is called normal reaction. इन सारी फोर्सेस के बारे में इस चैप्टर में हम लोग पढ़ेंगे। और एन और mg बैलेंस हो गए, तो ये है balanced force. एन ने mg को बैलेंस कर दिया, so this is balanced force. Balanced force की वजह से बॉडी अपना स्टेट चेंज नहीं करती, बॉडी अपना स्टेट चेंज करती है अनबैलेंस्ड फोर्स की वजह से। अब अगर मैं इस पे इस तरफ एक फोर्स लगाऊं F, तब ये अपना स्टेट चेंज करेगी, because this F is unbalanced. F को बैलेंस करने के लिए सामने से कोई भी नहीं है, F को बैलेंस करने के लिए सामने से कोई भी फोर्स नहीं है, ठीक है। तो अब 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 जरा ध्यान से सुनना, अब आएगी मेन बात। अब जैसे मैंने इस बॉडी पे फोर्स लगा दी, इसको मैंने फोर्स लगा दी और छोड़ दिया, एक बार धक्का दे के छोड़ दिया, ऐसा नहीं कि मैं इसको पुश करके लेके जा रहा हूं, समझ रहे हो ना। एक बार मैंने फोर्स लगा दी और इसको छोड़ दिया। एक बार फोर्स लगा के छोड़ने पे क्या होगा, आप करके देख लो एक्सपेरिमेंट अपने घर पे, ये डब्बा थोड़ी देर थोड़ी दूर जाके ये ब्लॉक रुक जाएगा। क्यों रुका? ये थोड़ी दूर जाके इसलिए रुक जाएगा बिकॉज ग्राउंड का फ्रिक्शन है, एयर का फ्रिक्शन है। हवा किसी भी चीज को रोकती है जब कोई बॉडी हवा के थ्रू जा रही होती है या ग्राउंड के साथ कांटेक्ट में जा रही होती है, ग्राउंड उसके मोशन के अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगा के उसको रोकता है। These forces are called frictional forces, air friction and ground friction. तो ये फ्रिक्शन की वजह से इसको रोकेगा। तो क्या होगा, थोड़ी दूर जाके, मान लो इतने डिस्टेंस पे जाके, इतने डिस्टेंस पे जाके और ये बॉडी रुक गई, इतने डिस्टेंस पे जाके ये बॉडी रुक गई। क्यों रुकी? क्योंकि जब आपने इसको एक बार फोर्स लगा के कुछ वेलोसिटी दे दी तो फिर इस पे लगातार एक्सटर्नल डायरेक्शन में एक फोर्स लग रही थी, एक्सटर्नल नहीं सॉरी अपोजिट, एक्सटर्नल डायरेक्शन नहीं अपोजिट डायरेक्शन, एक्सटर्नल डायरेक्शन तो कुछ होती नहीं, अपोजिट डायरेक्शन में इस पे लगातार फोर्स लग रही थी, फ्रिक्शनल फोर्स, जो कि अनबैलेंस्ड थी। क्यों? क्योंकि जब आपने इस फोर्स को एक बार लगा के छोड़ दिया, अब जब ये बॉडी यहां पे तो इस पे वाली फोर्स नहीं लग रही, लेकिन इस पे उल्टी डायरेक्शन में फ्रिक्शनल फोर्स लग रही है, तो फ्रिक्शन को बैलेंस करने के लिए अब कोई भी नहीं है, तो फ्रिक्शनल फोर्स इसका स्टेट चेंज करने लगी, क्योंकि अनबैलेंस्ड फोर्स बॉडी का स्टेट चेंज करने लगती है, फ्रिक्शनल फोर्स इसका स्टेट चेंज करने लगी, धीरे धीरे इसकी वेलोसिटी कम करते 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 इसको कहां पे ले आई, रेस्ट पे ले आई।
लेकिन अगर मैं कंटिन्यूअसली ये फोर्स लगाता ही रहता तो ये फोर्स इस फ्रिक्शन को बैलेंस करती रहती और बॉडी जिस वेलोसिटी से शुरू हुई थी उसी वेलोसिटी से चलती रहती। अगर आप चाहते हो, आपके पास हैवी सा बॉक्स है, आप उसको ऐसे धक्का मारोगे, आप उस हैवी से बॉक्स को धक्का मारोगे, थोड़ी इतना ही दूर जाके रुक जाएगा। आपको उस कोने तक ले जाना है तो आप लगातार पुश करके लेके जाते हो। तुम्हारे किताबों के <laughs> डब्बे में ऐसे ही लाया हूं ग्राउंड पे पुश कर करके अपने बिल्डिंग के कॉरिडोर में। It was so funny. लोग देख रहे थे इसको क्या हो गया भाई, इतने भारी भरकम ये किताबें हैं, इसमें इतने बड़े बड़े डब्बे हैं और, और कोई है नहीं मेरे अलावा यहाँ पे हेल्प करने वाला। मैं ऐसे ऐसे करके पूरा पीछे के जर्र। <laughs> तो क्या हुआ, मैंने क्या किया, मैंने फोर्स लगातार लगाई और उसको फ्रिक्शन को लगातार कैंसिल किया, तो नेट फोर्स हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में भी हो गई जीरो, नेट फोर्सेस जो है वो बैलेंस हो गई। बैलेंस हो गई तो क्या हुआ, बॉडी का स्टेट चेंज ही नहीं हुआ, जितनी वेलोसिटी से बॉडी चल रही है उतनी से चलती रही। समझ में आ रही है बात? सो अनबैलेंस्ड फोर्स होना जरूरी है बॉडी का स्टेट चेंज करने के लिए। अगर बॉडी पे सारी फोर्सेस बैलेंस्ड हैं या बॉडी पे फोर्स है ही नहीं तो बॉडी का स्टेट चेंज नहीं होगा। बॉडी रेस्ट पे है तो रेस्ट पे रहेगी, बॉडी जिस वेलोसिटी से चल रही है उसी से चलती रहेगी, जिस डायरेक्शन में चल रही है उसी में चलती रहेगी। डायरेक्शन चेंज करनी हो, वेलोसिटी चेंज करनी हो तो एक्सटर्नल अनबैलेंस्ड फोर्स चाहिए। ये न्यूटन का फर्स्ट लॉ कहता है। गैलीलियो ने भी ये लॉ दिया था, गैलीलियो के भी, गैलीलियो को भी इस बात का आइडिया था, इस कहानी का आइडिया गैलीलियो को भी था, लेकिन एरिस्टोटल को नहीं था। ढाई हजार साल पहले एरिस्टोटल ने भी कुछ लॉस दिए थे मोशन से रिलेटेड, वहां पे थोड़ी सी गलती हो गई। एरिस्टोटल ने देखा कि जब वो एरो को ऐसे फेंकता है तो एरो थोड़ी दूर जाके रुक जाता है। एरिस्टोटल ने देखा कि जब वो एरो को फेंकता है, एरो थोड़ी दूर जाके रुक जाता है। उसने, अब हवा दिखती थोड़ी है कि एयर का फ्रिक्शन इमेजिन करो, तो उसने देखा कि अगर मैं पकड़ के लेके जाता हूं तो एरो कांस्टेंट वेलोसिटी से चल, चल, चलता है, चलता है <laughs> चलता है मतलब उड़ता है। अगर वो ऐसे फेंक देता है तो एरो थोड़ी दूर जाके रुक जाता है, अगर किसी को लगे ना तो। अगर वो कांस्टेंट वेलोसिटी से चलाना चाहता है तो उसको पकड़ के ले जाना पड़ेगा। उसने एक लॉ दिया, जो भी एयर फ्रिक्शन इमेजिन नहीं कर पाएगा वो यही गलत लॉ देगा कि अगर एक बॉडी को यूनिफॉर्म मोशन में चलाना हो तो एक्सटर्नल फोर्स चाहिए। गलत हो गया, एक्सटर्नल फोर्स नहीं चाहिए बॉडीज को यूनिफॉर्म मोशन में चलाने के लिए। एक्सटर्नल फोर्स ये लग रही है एयर फ्रिक्शन को बैलेंस करने के लिए, और नेट फोर्स हो रही है जीरो, तो इसलिए कांस्टेंट वेलोसिटी से चल रहा है। समझ में आई बात? तो ये न्यूटन का पहला लॉ है। तो अगर बॉडी पे फोर्स हो, अगर बॉडी पे फोर्स हो बैलेंस्ड, अगर बॉडी पे फोर्स हो बैलेंस्ड तो होते हैं दो केसेस, या तो बॉडी होती है एट रेस्ट, या फिर अगर वो मूव कर रही है so it is moving with uniform velocity, constant velocity.
और अगर फोर्स हो अनबैलेंस्ड तो वेलोसिटी होती है चेंज, वेलोसिटी चेंजेस और डायरेक्शन चेंजेस और डायरेक्शन चेंजेस और बोथ, दोनों काम भी हो सकते हैं, बट एक्सटर्नल अनबैलेंस्ड फोर्स चाहिए बॉडी की डायरेक्शन और वेलोसिटी को चेंज करने के लिए। So that is Newton's first law. अब यहां पर गलती करते हैं बच्चे जब इसको आगे अप्लाई करते हैं। फॉर एग्जांपल, जैसे मैं अपनी क्लासेस में क्वेश्चन कराता हूं, जैसे इंक्लाइंड प्लेन है, ठीक है, इस इंक्लाइंड प्लेन पे बॉडी का वेट लग रहा है नीचे की तरफ, वेट का एक कंपोनेंट लग रहा है एम जी साइन थीटा, पता है ना आपको, ये एम जी होता है, ये एंगल थीटा है तो ये एंगल भी थीटा होता है। एक एग्जाम्पल दे रहा हूं, ऐसी गलतियां बहुत जगह पे करते हैं बच्चे। So this is M G cos theta and this is M G sine theta. और मैं बच्चों से पूछता हूं कि बच्चों, स्टूडेंट्स मतलब <laughs> कि बच्चों ये एम जी साइन थीटा नीचे लग रहा है, मान लो ये फ्रिक्शनलेस है, ये प्लेन फ्रिक्शनलेस है, तो इस एम जी साइन थीटा की वजह से बॉडी लुढ़कती हुई, स्लाइड करती हुई नीचे आएगी। अक्सर बॉडीज आती हैं इंक्लाइंड प्लेन पे, तो अगर मुझे उसको ऊपर ले जाना हो तो मुझे M G sine theta force चाहिए या उससे ज़्यादा चाहिए? हर बच्चे का जवाब आता है एम जी साइन थीटा से ज़्यादा चाहिए, जो कि गलत है। मैंने अगर इसको यूनिफॉर्म वेलोसिटी से ऊपर ले जाना है, अगर मुझे इसे यूनिफॉर्म वेलोसिटी से ऊपर ले जाना है तो मुझे एम जी साइन थीटा के बराबर ही फोर्स लगानी पड़ेगी ऊपर की तरफ, ताकि नेट फोर्स हो जाए जीरो और मैं इसको यूनिफॉर्म वेलोसिटी से ऊपर ले जाऊं। अगर मुझे इसको ऊपर की तरफ एक्सेलरेट करना है तो मुझे एम जी साइन थीटा से ज्यादा फोर्स लगानी पड़ेगी, ताकि ऊपर की तरफ फिर एक नेट नॉन जीरो फोर्स हो जाए और ये ऊपर की तरफ चल दे एक्सेलरेट होके, समझे? तो ऐसी मिस्टेक्स होती हैं जहां पर भी बॉडी को चलाने की बात आती है, बच्चे कहते हैं सर इधर से ज्यादा फोर्स उधर चाहिए। नहीं, बराबर फोर्स से भी चल देगी बट यूनिफॉर्म वेलोसिटी से ज्यादा फोर्स चाहिए एक्सेलरेट करने के लिए। तो इस बात का आप ध्यान रखेंगे, ठीक। तो ये न्यूटन का फर्स्ट लॉ है, थ्योरेटिकल सा है, ज्यादा इसमें कुछ नहीं है, न्यूमेरिकल वगैरह तो कुछ भी नहीं है इसमें। सेकंड लॉ में बात करेंगे जिसका बहुत ज्यादा एप्लीकेशन है, उसमें दो दो इक्वेशंस आती हैं, उसमें बहुत सारे न्यूमेरिकल्स हम करेंगे। अगले लेक्चर में आपको करा रहा हूं सेकंड लॉ और उसमें बताऊंगा मोमेंटम क्या होता है, ठीक। इस लेक्चर के नोट्स डाउनलोड करने हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, वहां से जाके डाउनलोड कर लेना। मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में।